नमस्कार, जय जगन्नाथ। आप सबका स्वागत कर रहे हैं Beautiful Garden of Chumki में। तो आज आप ये जो देख रहे हैं, मैंने स्टैंड रोज कुछ मंगाए थे। मैंने जो नर्सरी से मंगाई थी उसका नाम है पुष्पांजलि प्रणवीर और उन्होंने मुझे ब्लू डार्ट से भेजा है। मैंने टोटल चार प्लांट मंगाए हैं और एक का कॉस्ट मुझे आया है थ्री फिफ्टी रुपीज। मैंने ये सारे प्लांट्स ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को रिसीव किया था। सारे प्लांट्स बहुत ही बढ़िया कंडीशन में थे। तो चलिए पहले आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाती हूँ कि रोजेस कैसे कंडीशन में है मेरे, और आप अगर ऑनलाइन कोई रोज़ का प्लांट मंगा रहे हैं उसको कैसे लगाएंगे, उसका ख्याल रख कैसे रखेंगे, उसका उसको कौन सा fertilizer देंगे, पॉटिंग मिक्स कैसे रखेंगे, ये सब जानना चाहते हैं। या आपके रोजेस आप लगा रहे हैं ऑनलाइन मंगा के, फिर भी जो आपका पौधा है वो सर्वाइव नहीं कर पा रहा है, उसमें फूल नहीं आ रहे हैं, तो ये वीडियो पूरा आपके लिए ही है। ये एक ही वीडियो में अनबॉक्सिंग से लेकर पूरा Flowering तक जो शेड्यूल मैंने फॉलो किया है वो पूरा शेड्यूल आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है। उसके साथ साथ बीच बीच में कुछ ज़रूरी टिप्स भी होंगे, ये कुछ बातें होंगी बीच बीच में जो कि रोज़ के बारे में जानना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये कुछ छोटी छोटी बातें जो अगर आप नहीं जानते हैं या फिर इग्नोर कर देते हैं तो फिर आपका प्लांट जो है ख़राब हो सकता है। तो इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए मैंने सारे प्लांट्स को अनबॉक्सिंग कर दिया है। सारे प्लांट्स बहुत ही बढ़िया कंडीशन में है। तो सबसे पहली बात है आप लोगों को पॉटिंग मिक्स का चुनना, आप लोग कौन सा पॉटिंग मिक्स में कौन सा मीडिया में अपना प्लांट लगाएंगे। तो मैं तो बिल्कुल भी सॉइल का अभी इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ अपने रोजेस के लिए। अपने रोजेस को मैं अभी सिंडर मीडिया में लगा रही हूँ। सॉइल का जो मैंने इस्तेमाल नहीं करती हूँ उसके भी बहुत सारे रीज़न है। अनबॉक्सिंग करने के तुरंत बाद अभी मैं क्या करूँगी, सबसे पहला काम है इनको फंगिसाइड के सोल्यूशन में मुझे सोक करके रखना है आधे घंटे के लिए। तो इधर मैं जो फंगिसाइड ले रही हूँ ये एम फोर्टी फाइव है। तो अच्छे से वन टेबल स्पून पूरा मैंने फंगिसाइड ले लिया है और ये सोल्यूशन जो बना लिया उसमें मैं अभी अपने प्लांट सारे खोल के इधर सोक कर दूँगी। तो आधे घंटे के लिए बिल्कुल इसको अच्छे से सोक करूँगी ताकि कोई भी मुझे, जब भी मैं इसको मिट्टी हटाऊं तो कोई भी रूट ख़राब ना हो। रूट में बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करना है, जितना स्मूथली मिट्टी निकल जाए उतना बढ़िया है। और ये मिट्टी हटाने का और एक रीज़न है क्योंकि मैंने ये जो मीडिया चेंज कर दिया है, सिंडर में लगा रही हूँ, तो मिट्टी में अगर होगा तो बाद में ये जो प्लांट के लिए ख़राब हो सकता है। तो इसीलिए मैं पूरा मिट्टी हटाऊंगी, उसके बाद ही अब ये सारे प्लांट्स को लगाऊंगी। देखिए धीरे धीरे मैं इसको खोल रही हूँ और बिल्कुल भी रूट को छेड़ा नहीं मैंने, उसको ऐसे ही मैं जो फंगिसाइड का सॉल्यूशन है उसमें डुबो के रख दूँगी। सारे प्लांट्स को ऐसे ही करूँगी। और ये जो आप स्टिक देख रहे हैं ये उन्होंने जो नर्सरी से जो मंगाई थी उन्होंने ऐसे लगा कर ही भेजा है। जैसे कि पहले आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है कि अभी मीडिया मैंने बिल्कुल चेंज कर दिया है, अभी गार्डन सॉइल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रही हूँ। अभी मैं सब सभी प्लांट्स को सिंडर में लगा रही हूँ। और सिंडर मेरे लास्ट टाइम जो वीडियो मैंने रिपोर्ट किया था वो आप लोगों के साथ शेयर किया था, उसमें भी आप लोगों ने देखा होगा सारे प्लांट्स को मैंने सिंडर में ही लगाया है, लेकिन पाँच छः प्लांट्स हैं जिनको मैंने कोकोपीट में भी लगाया है। तो ये जो मैंने अपना मीडिया ही पूरा चेंज कर दिया, उसके बहुत सारे रीज़न है मेरे पास। तो सबसे पहला रीज़न है विंटर सीजन में धूप नहीं मिलने से क्या होता है ना, ये जो मिट्टी है वो सूख सूख नहीं पाता है अच्छे से। और मेरे जो आ, मैं जहाँ पे रहती हूँ उसमें क्या होता है ना, तीन चार घंटे का ही धूप मेरे रोजेस को मिलता था, जबकि रोजेस को चार पाँच घंटा का या फिर छः घंटे का धूप मिले विंटर सीजन में तो बढ़िया होता है, सबसे बेस्ट होता है। ज़्यादा धूप मिलेगा, फ्लावर उतने ज़्यादा खिलेंगे विंटर सीजन में। तो क्योंकि कम धूप मिलता था, उसके साथ साथ पानी अच्छे से सूख नहीं रहा था, तो रूट रॉट की समस्या से मुझे जूझना पड़ा, जिससे मेरे प्लांट्स वीक होने लगे। और, और दूसरा रीज़न ये है कि क्योंकि धूप नहीं मिलता था, पानी देने के बाद पानी तो ड्रेनेज होल से निकल जाता था, लेकिन मिट्टी में जो पानी है वो बहुत दिनों तक सूखता नहीं था, जिसके वजह से बहुत सारा फंगल इन्फेक्शन भी मेरे प्लांट्स में होने लगे। और तीसरा रीज़न है क्योंकि सॉइल मीडिया में मैंने लगाया था तो बहुत भारी हो जाता था गमला, और जब भी मैं कभी भी पोजीशन चेंज करना चाहती थी प्लांट्स का तो फिर कभी-कभी मेरे गमले भी टूट जाते थे। तो ये सब कारण था जिसके वजह से मैंने अपना मीडिया ही चेंज कर दिया। अभी सबको मैं सिंडर में ही लगा रही हूँ। आधा घंटा हो गया इसको सब सोक करते हुए देखिए, और उसके बाद अभी इसको दिखाती हूँ मैं। आधे घंटे के बाद बिल्कुल भी उसमें कुछ भी मिट्टी नहीं बचाई। देखिए सारा रूट्स आप लोगों को दिखाई अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, कुछ भी उसमें मिट्टी नहीं लगा है। ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप है क्योंकि मीडिया ही चेंज हो गया, अभी मिट्टी में नहीं लगा रही हूँ, सिंडर में लगा रही हूँ, इसीलिए मिट्टी को हटाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो अभी मैं ये सिंडर ले रही हूँ। ये जो सिंडर है ये three to eight M M वाला सिंडर है, तो उसको मैंने डाल दिया है पॉट में। और उसके बाद ये जो प्लांट को देखिए अच्छे से मैंने सीधा करके रख दिया है और उसके ऊपर फिर से सिंडर को मैं डालूंगी। बहुत सारा केयर लेने के बाद भी अगर आपका रोज़ सर्वाइव नहीं कर पा रहा है तो मैं जो बताई हूँ ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट है जिस जो कि आपके रोजेस को इफेक्ट कर रहा है, आपका रोज़ ख़राब हो रहा है। तो आप भी ये वाला जो मेरा है प्रोसीजर ये अपना के देखिए, आपका रोज़ ज़रूर सर्वाइव कर जाएगा। तो देखिए ये मैंने सिंडर डाल दिया है पूरा गमले में। इसको बाद उसको अच्छे से टैप करेंगे क्योंकि सिंडर तो है जो कि मिट्टी के जैसा ऐसे दबके तो नहीं रहेगा, इसीलिए अच्छे से टैप करके हमको उसको दबा के अपने प्लांट को टाइट से लगाना पड़ेगा। अच्छे से उसको टैप करके सिंडर को अच्छे से दबा के मैंने प्लांट को पूरा सेट कर दिया। और सेट करने के बाद उसके ऊपर अभी हम लोग पानी डालेंगे। पानी अच्छे से डालेंगे, नीचे से बिल्कुल ड्रेनेज होल से निकलना चाहिए। अच्छे से पानी देने के बाद अभी काम ख़त्म नहीं हुआ है और एक ज़रूरी काम करना है क्योंकि मेरे प्लांट्स नए हैं, इतने दूर से आए हैं, और अभी रिपोर्ट किया है मैंने, तो हो सकता है प्लांट्स रिपोर्टिंग शॉक में चला जाए। उससे बचने के लिए ये सोल्यूशन आपके पौधे में ज़रूर देना है। तो इसको कैसे बनाना है, आपको लेना है Epsom salt two gram per litre, humic acid one gram per litre और कोई भी फंगिसाइड ट्राइकोडर्मा टू ग्राम पर लीटर, इनको मिला के ये सोल्यूशन बनाना है और हर प्लांट में ऐसे आप लोगों को दे देना है। ये सोल्यूशन अपने प्लांट्स में ज़रूर दें जो जब भी आप कोई भी प्लांट रिपोर्ट करें। तो ये लगभग डेढ़ महीने बाद का वीडियो है, जुलाई ट्वेंटी फिफ्थ को मैंने रिपोर्ट किया था और आज सितंबर का मंथ हो गया है। देखिए प्लांट्स कितने बढ़िया से ग्रोथ कर रहे हैं, सब में Flowering भी शुरू हो गया है, कलियां आ गई हैं सब में और पत्ते भी देखिए कितने अच्छे कंडीशन में है। तो जुलाई ट्वेंटी फिफ्थ से सितंबर तक ये जो बीच में डेढ़ महीना का गैप है, इसमें मैंने क्या शेड्यूल फॉलो किया है वो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। पहले तो रिपोर्टिंग के बाद तुरंत उसको आप लोगों को धूप में नहीं रखना है, तीन चार दिन के लिए शेड में रखना है, उसके बाद ही उसको धूप में रखना है। मैं ऐसी जगह पे अपने प्लांट्स को रखी थी जहाँ पे उसको सुबह बारह बजे तक आराम से अच्छी खासी धूप मिलता था। ये जो पौधा देख रहे हैं ये मेरा पुराना वाला एक स्टैंड रोज है। ये चार जो है ये नए प्लांट्स हैं, इनको अभी एक हफ्ते तक आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है। एक हफ्ते के बाद उसमें डेली पानी देती थी। बारिश जिस दिन होता था उस दिन नहीं देती थी, लेकिन जिस दिन बारिश नहीं हुआ उस दिन मैं ज़रूर इसमें पानी देती थी और लिप्स को भी मैं ज़रूर पानी स्प्रे करती थी। तो ये मेरा रोज़ का काम था। उस टाइम पे मैंने कभी कोई भी उसमें fertilizer देना चालू नहीं किया। दो हफ्ते के बाद मैंने इसमें fertilizer देना स्टार्ट किया। तो सबसे पहले मैंने NPK बारह इकसठ two gram per litre, humic acid one gram per litre और Epsom salt two gram per litre, ये सोल्यूशन बना के वीकली एक बार स्टार्ट किया अपने प्लांट्स को देने। मैं टू फोर्टी एम एल करके देती थी और मैंने दो ही बार इस इसमें दिया है। तो आप जुलाई ट्वेंटी फिफ्थ से सितंबर तक ले लीजिए, उसमें मैंने दो ही बार ये वाला fertilizer अपने प्लांट्स में दिया है टू फोर्टी एम एल करके। और मैं क्या करती थी ना, वीकली एक बार केमिकल INSECTICIDE जैसे कि इमिडाक्लोप्रिड इसका स्प्रे करती थी। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि प्लांट्स में न्यू लीव्स आ रहे हैं, इनको इन्फेक्शन से बचाना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए मैं वीकली एक बार ज़रूर इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे ये रोजेस में करती थी। अभी और एक ज़रूरी बात जो रोज़ के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है, आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए आजकल हम लोग रोजेस का प्लांट जो नर्सरी से ख़रीद के लाते हैं या फिर ऑनलाइन ख़रीदते हैं, सब ग्राफ्टेड वाले होते हैं। इसका एक पॉइंट होता है और उसी में ही वो ग्राफ्ट किया जाता है, उसी नोड से ही स्टेम निकलते हैं। ये देखिए, ये हिस्सा आप लोगों को मैं दिखाना चाहती हूँ। देखिए ये मेरा जो रोज़ का प्लांट अभी नया लगा ही हूँ, उसमें वाइल्ड जंगली गुलाब निकलने लगा है। ये देख सकते हैं, ये इसका वाइल्ड पार्ट है। और ये आपको पता, पता कैसे चलेगा, आप इसका पत्ते का साइज देख के इसको आप लोग जान सकते हैं। देखिए ये वाला जो है ये ग्राफ्टेड पॉइंट है।
और ग्राफ्टेड पॉइंट से वो वाला स्टेम निकला है। ये देखिए इसका नए पत्ते कैसे वाइड हैं और इसके पत्ते देखिए, नए पत्ते का देखिए साइज कितने नैरो है। ये पतले पतले हैं और वो वो जो पत्ता है वो मोटा मोटा है। तो ये देख के आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये वाला हिस्सा जो है ये जंगली बन गया है या फिर जंगली स्टेम निकला है, इसको हम लोगों को निकालना पड़ेगा। ना जल्दी आप लोग ये जो वाइल्ड स्टेम को उसको निकाल दें, जंगली जंगली जो हिस्सा बन गया है उसको निकाल दें, उतना बढ़िया है, क्योंकि ये प्लांट का जो खाना है वो सब चूस लेगा और प्लांट को आप लोगों को ख़राब कर, आप लोगों का जो प्लांट है उसको ख़राब कर देगा। ऐसे तो मुझको उसको नीचे से तोड़ना था, नहीं तो, लेकिन क्योंकि ये मेरा प्लांट नया है उसको नीचे से मैं नहीं तोड़ूंगी। खाली जो हिस्सा इधर जो पत्ते आप लोग देख रहे हैं, ये जो हिस्सा वाइल्ड बन गया है इसी को ही अभी निकाल दूंगी। जब प्लांट थोड़ा पुराना हो जाएगा तब फिर से उसको चेक करूंगी, देखूंगी कैसा हाल है, उसके बाद वो स्टेम को ही पूरा मुझे कट करना पड़ेगा। अगर आप गुलाब के शौकीन हैं तो ये बात का आप लोगों को जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि रोज़ को हमेशा चेक करना पड़ेगा कब उसमें जंगली पार्ट निकल आए, आप लोग बोल नहीं सकते। तो इसको बिल्कुल इग्नोर मत करिए, हमेशा अपने प्लांट्स को चेक करते रहिए और उसको कभी भी बढ़ने ना दें। अभी उसमें फिर से fertilizer देने की बारी आ गई है। अभी जो fertilizer दूंगी ये प्लांट में ग्रोथ लाएगा। ये रोज़ फीडिंग में अभी दूंगी। रोज़ फीडिंग में कैसे बनाती हूँ उसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल में है, वो ज़रूर देखिएगा। तो अभी ये जो fertilizer है उसको बनाने के लिए इसमें मैं मिला रही हूँ Humic Acid. पहले Humic Acid मिलाऊंगी। Humic Acid ले लेना है वन ग्राम पर लीटर। मेरे इतने सारे प्लांट्स हैं, नए प्लांट्स के साथ साथ मेरे जो पुराना पुराने प्लांट्स हैं उनमें भी मैं ये fertilizer दूंगी, तो इसीलिए मैं उसी के हिसाब से बना रही हूँ। तो आपको लेना है Humic Acid one gram पर लीटर और उसके बाद उसमें डाल डाल दूँगी ये जो मैंने रोज़ फीडिंग बनाया है फॉर न्यू प्लांट्स, ये इसमें है NPK तेरह चालीस तेरह, तो इसको मैं दूंगी टू ग्राम पर लीटर। ये इतना बढ़िया fertilizer है दोस्तों न्यू प्लांट्स के लिए, आप लोग ज़रूर बना के अपने प्लांट्स को दीजिए। और कैसे बनाना है पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने अपने वीडियो में समझाया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद ये जो प्लांट है इसमें मैं दे दूंगी। ये जो fertilizer है ये आपके नए प्लांट्स को ना कि ग्रोथ देगा, उसके साथ साथ आपके प्लांट्स को बिल्कुल हेल्दी भी रखेगा, ताकि आगे चल के आपका प्लांट आपको खूब सारा Flowering दे। हर प्लांट में मैं 240 ml करके दे दूंगी। बहुत ही बढ़िया fertilizer है ये नए रोजेस के लिए। आप लोग ये fertilizer बना के अपने नए रोजेस में ज़रूर दें। तो ये एक हफ्ता आप लोगों को ये देना है और नेक्स्ट वीक आप लोगों को देना है NPK तेरह चालीस तेरह टू ग्राम पर लीटर। उसके साथ आप लोगों को Humic Acid नहीं मिलाना है, आप लोगों को मिलाना है फंगिसाइड। कोई भी ले ले, एम फोर्टी फाइव भविस्टिन आपके पास जो भी हो, फंगिसाइड लेना है टू ग्राम पर लीटर। इसको मिला के आप लोगों को बनाना है fertilizer और उसको अपने प्लांट्स में देना है। तो ये ऑल्टरनेट करना है आप लोगों को, एक बार अगर आप लोगों ने NPK तेरह चालीस तेरह और Humic Acid दे दिया तो उसके अल्टरनेट वीक आप लोगों को NPK तेरह चालीस तेरह के साथ फंगिसाइड टू ग्राम पर लीटर मिला के देना है। fertilizer के साथ साथ वीकली एक बार इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे अपने रोजेस में मैं ज़रूर करती थी। अभी और एक ज़रूरी काम है, अभी उसमें प्रूनिंग करेंगे हम लोग, नए बर्ड्स जो आए हैं उनको, इसके लिए मैंने उनको टूल ले लिया है सी केचर, उसको फिर मैंने हाइड्रोजन पेरोक्साइड से अच्छे से पोंछ लिया है। और ये प्रूनिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, अभी आप लोगों को Flowering इसमें नहीं लेना है, बर्ड्स को कट कर देना है। तो बर्ड्स को आप लोगों को ये और एक टिप्स है कि आप लोगों को नए नए बर्ड्स जो हैं, छोटे छोटे बर्ड्स, उसको कट नहीं करना है। जो मेच्योर हो गए हैं, खिलने वाले हैं, उसी बर्ड को ही आप लोगों को काटना है। इसका रीज़न क्या है, अगर आप जो नए कलियां आ रहे हैं, छोटे-छोटे कलियां, उसको अगर आप काट देंगे तो फिर उसका जो स्टेम है ना वो पतला ही रह जाएगा, वो मोटा नहीं होगा। इसीलिए आप लोग इंतज़ार करें, जब थोड़ा आपका बर्ड बड़ा हो जाए, खिलने की कगार में आ जाए, तभी जाके उसको आप लोगों को कट करना है। मैंने fertilizer भी दे दिया, अपने प्लांट्स को जो बर्ड्स निकले थे उनको प्रूनिंग भी कर दिया। आज का काम मेरा ख़त्म हो गया। मैंने पूरा शेड्यूल आप लोगों के साथ शेयर किया, अभी पूरा अनबॉक्सिंग से लेकर कैसे आप लोग अपने प्लांट्स को ख्याल रखेंगे, पूरा Flowering तक अभी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया है लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अगर नए हैं मेरे चैनल में सब्सक्राइब जरूर करिएगा। राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको भी हिट कर दीजिए फॉर द लेटेस्ट अपडेट। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, गार्डनिंग करते रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। Bye bye, thank you for watching.